प्रश्न कर रहे हैं इन्होंने स्थान आदे नहीं लिखा है कह रहे हैं प्रणाम गुरुबर कर्पिया मेरे समताप का निवारण करें मेरे मन का शोग समाप्त कर मुझे पर कृपा करें इसी प्रास्ना करते हुए अपना प्रश्न निवेदन कर रहे हैं कि मैं कई बार जब अधिक समयाव अधी के अनुष्टान जब ब्रत आदे करता हूं तो कई बार उसके बीच में अंतिम दिनों में शुप्न दोस हो जाता है और फिर हर समय में मुझको दुख रहता है इसका क्या उपाए है निवार न करें क्या ऐसा होने से सारे ब्रत जब तब खंडित हो गए क्या ऐसे हिसको क्या समाधानल है एक पुछना चाहरे है primeira है कि यह VS वपन दोस हो जाता है तो क्या तत्समय में किये जाने वाले कोई अनुष्ठान यग्याद में दीक्षिद जो व्यक्ति है तो उसमें कोई दोश है क्या वो कर सकता है या नहीं कर सकता है क्या उसका खंडित हो गया तो देखिए विचार करिए मुख्य बात यह है कि स्वप्न दोश होता क्यों है स्वप्न दोश सायंकाल को दूदाद अधिक खाने पर ज्यादा भोजन करने पर अपाच्य हो जाता है व्यक्ति कुपच हो जाता है तब अध्वा वो गलत चिंतन करता है तब या वो जब अत्यधिक बीर यह बनता है तो फिर अब वो इतना उसको उर्द हो रेता नहीं है व्यक्ति के उसको या तो मेहनत करे तो अपने शरीर पर उसका असर हो जाता है अत्वा फिर वो उसको ब्रमतेज बनाने के लिए उपर खीच ले जाता है उर्द हो रेता कहते हैं जिसको ऐसा जो अभ्यास नहीं होता है तो फिर वो निकल जाता है यह है तो यदि अनिच्छा से अनिच्छा से स्वपन दोस होता है हो जाता है तो उसमें कोई भी ऐसा जब तब अनुष्टान ब्रताद खंडित नहीं होता है यग्योपवी जरूर बदलना चाहिए ऐसा आचारियों की परंपरा से प्राप्त है कि यज़ स्वपन दोस में असाबदानी रहती है वो सोता रहता है तो वो जो है उसको यग्योपवीत अवश्च्य बदलना चाहिए देखिए परंद ब्रताद खंडित नहीं है वो तभी खंडित माना जाएगा जब वो स्वेच्छा पूर्वक ब्रह्मचरिका विशर्जन करेगा ब्रह्मचरिका भंग करेगा तो वो ब्रत जब तप आज जो भी कर रहा है तो वो उसमें जीनुत आएगी वो खंडित माना जाएगा अब एक विशर पर और विचार करें कि ये स्वपन दोश का भी दोश लगता है आदमी को ये ध्यान रखियेगा ये वात हो भी ब्रत पर अनुश्टान में तो ठीक है वो जो हो रहा है तो उसमें साबदानी बरते हैं क्योंकि मन से गलत चिंतन करने पर ही स्वपन दोश होता है जे वात माननी पढ़ेगी तो स्वपन में किये गए अपराद का स्वपन में भी मन से और जो सही हो वो हुआ है किसी न किसी गलत इस्तिरी का चिंतन हुआ है जबी जो है वो जो इस खलित हुआ है ऐसा मापरसों का कहना है तो उसमें भी अपराद लगता है इसका भी प्राइस्चित करना चाहिए भगवन नाम जपाद करना चाहिए भगवान से प्राइस्चित करना चाहिए और प्राणायाम करना चाहिए तो वो यह नहीं होता है और भी मैं आपको एक बात बतलाओं कि प्राया मैं पढ़ाता हूँ तो बिद्यारतियों को यह समस्चा रहती है तो मैं बतलाता रहता हूँ और मैंने भी किया है कई बार मैं भी करता हूँ क्या है कि बटवरिक्ष का दूद जो बतासा आता है उसमें लेकर के बतासे में दूद लेकर के बतासे में दूद लेकर के बतासे में दूद लेकर के एक बाद दूसरी बाद सायंकाल को कम भोजन करना चाहिए, दूद पी करके नहीं सोना चाहिए, कम से कम दो गंटे, दूद पीने के बाद दो गंटे बाद सायं करना चाहिए, और आत्री में भोजन करने के बाद कम से कम एक देड़ गंटे बाद विश्राम करना चाहिए, कम स श्रवन अश्ट्रियों के बीच में बैठना गुई वाशन वो सब बर्जित करना चाहिए जैसे अश्ट प्रकार का जो मैतन है जो स्मर्णम कीर्टनम केली पेक्षणम गुई वाशनम संकल पोध्यवसायस्चर क्रिया निश्पत्ति रेवचर यह जो आठ तरीके के महितन बत कर देना यही प्रमचरिका भंग करना नहीं है इन सबको आचारे होने जो मैचोन संग्या दी है और है इसमर्णम गलत इसमर्ण करना मन में चिंतन करना किसी भी सुन्दरी का या यह काम की संबंदित लीलाओं का यह सब कीर्थन आपसमें चल्चा करना को जो है परसपर इस्तियों को पुरस और पुरसों के लिए इस्तियों के साथ में कोई कीडाएं करना पर पुरस पर इस्तिरी के साथ में और Knitt अप गुपत भावतों करना और अच्छे गौर से गूर बूर करके देखना इसी के अंदर गता है हमारे पूज़बुर्देव कहते हैं असलील चित्रों को देखना यह सब मुबाइलों में इनमें सब लोग इसब पूरे दिन उनको देखते रहते हैं और पिर कहते प्रमचर बंगों के इससे बचना चाहिए प्रेक्षणा और कोई यह भाषणा फोन पर बात करना किसी से भी और या कोई किसी भी तरीके की असलील बाते करना जरूरत से ज़्यादा पर इससे किसी भी तरीके की बात करना और संकल्पों जाब आज हम वहां मिलेंगे वहां जाएंगे वहां ऐसा करेंगे मनमें संकल्प करना इत्याद ही यह जो कारे हैं यह सब ब्रमचर को भंग करने वाले हैं महितुन ही हैं आर प्रकार के तो अश्टांग महितुन से वर्जे तो करके जो इन नियमों का पान करते हैं तो ब्रह्म चरीबंग नहीं होता है ब्रह्म चरीबंग ओने का सुपन दोस онे का मतलब है कि आप कहीं न कहीं असाबधानी वर्थ रहे हैं और असाबधानी आप रहे हैं तो उसका कुछ न कुछ दुश्परिणाम भी होगा बोगना पढ़ागा। आप सुने महापुरसों से तो महापुरसों का ये कहना है कि स्वपन में किया गया पराद भी बोगना पढ़ सकता है। उसको स्वपन में ही आपको कष्ट मिलेगा कभी। कभी ऐसी बात सुनने में आजाएगी कि जो मन को मन ने किया है न तो मन के द्वारा किये गए पाप का फल मन को भोगना पढ़ता है। किसी भी संताप या दुख या कोई ऐसे जो अपरी समाचार सुन करके या सुपन में ही वो इस रूप में भोगा जाता है। इस दृष्टी से वो भगवन नाम आधि प्रायस्चित अवस्य करना चाहिए और इसमें ध्यान रखना चाहिए कि ब्रत आधि खंडित नहीं होगा यह द्याप ने स्विच्छा से नहीं किया है तो ठीक है जिए अरहर महा देश्चित